कटघर क्षेत्र स्थित रामगंगा पुल के नीचे खून से लथपथ एक युवक को पड़ा देख इलाके में मचा हड़कंप। सूचना मिलते ही थाना कटघर पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने एम्बुलेंस बुलाकर घायल को जिला अस्पताल में भर्ती कराया, जहां युवक की हालत काफी गंभीर थी। इमरजेंसी ड्यूटी पर बैठे डॉक्टर ने बताया, तेज धारदार हथियार से युवक की गर्दन की श्वास नली पूरी तरह काटी गई और उसकी हालत गंभीर बनी हुई है। कटघर पुलिस ने घटनास्थल से मिले हथियार को अपने कब्जे में ले जांच शुरू कर दी। रामगंगा पुल के नीचे गर्दन कटे मिले युवक के बारे में खबर मिलते ही वहां आसपास के लोग मौके पर पहुंचे। घायल युवक की 12:30 बजे करीब मृत्यु हो गई। जानकारी के लिए देखिए पूरी खबर LIVE DISTRICT NEWS पर। नितिन तुरैया की रिपोर्ट, मुरादाबाद।
क्या काम करते थे ये?
मजदूरी करते थे।
मजदूरी। कहाँ गए थे ये?
इनके कोई पता ना बताए ना जाते थे ये।
अच्छा, कुछ मजदूरी करते थे।
हाँ,
और आज क्या इनका डेड बॉडी मिली है?
हमें तो ये बताई तो हम तो यहाँ आए हैं, हमारे फोन पे नंबर आया, ये इन्होंने दिया।
अब तो खत्म हो गए ना।
हाँ
सुबह आपको सूचना किसने, पुलिस ने दी?
हाँ
2 दिन से गायब थे घर से, चले जाते थे, पहली बार गए?
हाँ, ना कई बार चले गए, आ जाते थे।
अच्छा, आ जाते थे।
हाँ,
आप कहाँ पर मिले आज?
अब हमें तो इन्होंने बताई,
किस जगह, किस जगह?
मालो नहीं कही है। अब ये ना पता कहाँ आकर लाए, इन्होंने तो हमें फोन करा था, हमने कहा यहाँ आ जाओ।
सर, एक अभी एक गर्दन कटा पेशेंट आया था, क्या आया था?
अभी 108 वाला एक एम्बुलेंस से अज्ञात मरीज बहुत सीरियस हालत में यहाँ लाया गया। इससे गर्दन में चोटें पाई गई, उसकी श्वास नली कटी हुई थी। बड़ी सीरियस हालत में उसको तुरंत ओटी भेजा गया, जहाँ उसका उपचार के दौरान मृत्यु हो गई।
काशीपुर तिराहा चौकी इंचार्ज को किसी राहगीर से सूचना मिली कि डियर पार्क के पास रामगंगा नदी के पास जो कूड़ा घर है वहां पर एक व्यक्ति पड़ा हुआ है, वहां कुछ भीड़ सी लगी हुई है। इस सूचना पर चौकी इंचार्ज मौके पर पहुंचे। उन्होंने देखा कि एक व्यक्ति वहां है, उसके पास में ही एक सर्जिकल ब्लेड पड़ी है। पूछने पर उसने अपनी जेब की तरफ इशारा किया। जेब से एक पर्ची निकली जिसमें उसका नाम लिखा हुआ था बलवीर सन ऑफ चूड़ामल, कानून गोयान मोहल्ला और थाना मुगलपुरा। पूछने पर इशारों में उसने ये बताया कि उसने स्वयं वो सर्जिकल नाइफ खरीदी, सर्जिकल ब्लेड खरीदी है और उससे स्वयं ही उसने अपने आप को मारा है। परिजनों को इस बात की सूचना दे दी गई है। जानकारी प्रथम दृष्टया मिली है कि वो नशेड़ी था और अक्सर घर के बाहर रहता था। उसे 108 एम्बुलेंस के माध्यम से जिला चिकित्सालय भेजकर उसका उपचार कराया जा रहा है।